इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले एक मोटिवेटिंग बात यार, अब कर डालना, अब बिल्कुल कोई एफर्ट मत छोड़ना इस इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए, क्योंकि फाइनल स्टेज है। यहाँ से कोई भी गलती नहीं करना है जिसके, क्योंकि एक गलती भी यहाँ से तुमको एक साल पीछे ले जाएगा। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि तुमसे कोई भी गलती हो। मैं सारी वीडियोस बना रहा हूँ और प्लीज़ अब ऐसा कर डालना है कि माँ बाप को और अपने आप को गर्व हो कि तुम्हारे पास एक जॉब आ चुका है, अब तुम कुछ भी कर सकते हो, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट हो चुके हो और माँ बाप की नज़रों में भी गर्व हो और तुम्हारे सोसाइटी में भी रिस्पेक्ट हो। कोई गलती मत करो प्लीज़, रिक्वेस्ट है, यहाँ से एक गलती भी बहुत भारी पड़ सकता है। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Piyush Gupta में। आप सभी बहुत रिक्वेस्ट कर रहे थे एक वीडियो बनाने के लिए कि सर आपको 48 आउट ऑफ 50 कैसे मिला था, आपने क्या-क्या फॉलो किया था जिसकी वजह से आपको इतना अच्छा मार्क्स आया था इंटरव्यू में। तो ये वीडियो बेसिकली उस टिप्स के बारे में है कि क्या-क्या आप फॉलो करोगे जिसकी वजह से 48 आउट ऑफ 50 या 50 आउट ऑफ 50 आपको भी मिल पाए इंटरव्यू में और जिसके व-, जिसके कारण आपका सिलेक्शन हो पाए। आपको भी मालूम है अगर आपको 48 या 50 आ जाता है इंटरव्यू में तो आपका सिलेक्शन पक्का है SBI PO में, कोई उसको रोक नहीं सकता। और SBI PO के केस में 48 या 50 मिलना मिलता है लोगों को, जो अच्छा इंटरव्यू जो देते हैं उनको मिलता है, ये बात है, और जिनको मिलता है उनका सिलेक्शन भी हो जाता है। तो देखो, इंटरव्यू को सबसे पहले समझना होगा आप लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट है समझना इंटरव्यू को, क्योंकि इंटरव्यू का एक पैटर्न होता है जो कि बहुत कैंडिडेट्स नहीं समझ पाते, जिसकी वजह से वो बार-बार इंटरव्यू देते हैं लेकिन उस क्रैक नहीं कर पाते इंटरव्यू। मैंने 3 PO interview क्रैक किए, आप सभी को बता दूं, SBI PO, IBPS PO और आरबी पीओ, तीनों मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट में जनरल कैटेगरी से क्रैक किए हैं। तो इंटरव्यू को मैंने समझा है, काफ़ी टाइम लगा मुझे भी समझने के लिए। मैंने बहुत सारे एनालिसिस देखे, बहुत कुछ अपने आप में एनालिसिस किया और काफ़ी कुछ मैंने इंटरव्यू के बारे में समझा, तब जाके मेरा तीनों PO interview फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक हुआ है। तो देखो, इंटरव्यू को समझना बहुत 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 ज़रूरी है। कुछ लोग समझ नहीं पाते जिसके वजह से सिलेक्शन रुक जाता है। तो देखो, इंटरव्यू को समझने के लिए आप सभी को गाइड करने के लिए मैंने दो चीज़ की है। एक तो मैं मॉक इंटरव्यूज ले रहा हूँ आप सभी के लिए, SBI PO और बाकी पीओ का। आप सभी को मालूम है लास्ट ईयर सबका सिलेक्शन हुआ था जिन्होंने मेरा मॉक इंटरव्यूज लिया था। और तो मॉक इंटरव्यूज जिनको भी देना है तो नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन में, वहां से मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो और मुझे पर्सनली मैसेज कर दो, तो आपका मॉक इंटरव्यू मैं स्केड्यूल कर दूंगा और आप अपनी गलतियों को हटा सकते हो। दूसरा, मैंने फुल फ्लेज्ड एक इंटरव्यू कोर्स भी लॉन्च कर दिया है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, वहां जाके आप उस कोर्स को परचेज कर सकते हो। उसमें मैंने जो कोर्स में बताया है वो फुल एंड फाइनल है, मतलब उसके अलावा आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं है इंटरव्यू के लिए। जो भी मैंने उसमें बताया आप उसको अच्छे से कर लोगे तो इंटरव्यू में सिलेक्शन आपका होना ही होना है, ऑलमोस्ट गारंटेड।
और उस कोर्स के साथ एक मैं कॉम्प्लीमेंट्री मॉक इंटरव्यू फ्री दे रहा हूँ उस कोर्स के साथ, तो जो लोग भी उस कोर्स को परचेस करेंगे उनको एक मॉक इंटरव्यू मेरे तरफ से फ्री में मिलेगा। तो ये दो मेथड्स हैं जिसके जिससे आप मुझसे जुड़ सकते हो इंटरव्यू प्रिपरेशन में अपने। मैंने देखो अभी आपको बताया कि इंटरव्यू को आपको समझना होगा। अब देखो बच्चे कैसे गलती करते हैं और वो समझ भी नहीं पाते कि उन्होंने गलती किया और उसके मार्क्स डिडक्ट होते हैं। एक एग्जांपल देता हूं जिससे आप समझ जाओगे कि क्या आप गलती करते हो और जिससे आपको पता नहीं लगता है कि इंटरव्यू में आपसे गलती हो। अब जैसे एक एग्जांपल, अगर आप किसी बच्चे को देख के बोलते हो he is behaving childishly, तो इसका मतलब ये हुआ कि आप एक नेगेटिव सेंस में उस बच्चे को बोल रहे हो कि वो बच्चा बेकार है, बदमाश है। लेकिन वहीं अगर आप बोलोगे his behaviour is child like, तो आपका कहने का मतलब वो बदमाशी नहीं कर रहा, बेसिकली वो बचपना कर रहा है। तो देखो ये जो दो वर्ड्स थे, आप सोचते होगे इसका मीनिंग एक है, लेकिन इसका कोनोटेशन डिफरेंट है। ऐसा ही होता है इंटरव्यू में। इंटरव्यू में भी आप क्या बोल जाते हो वो इंपॉर्टेंट है, और किस एटीट्यूड से बोलते हो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरे अकॉर्डिंग देखो कुछ कुछ टिप्स है, मैं देखता हूं आप सभी को इंटरव्यू आपको क्रैक करने के लिए। अपने ड्रेसिंग पे बहुत ध्यान देना। देखो देखो दोस्तों, ड्रेसिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज ड्रेसिंग को इग्नोर मत करना, काफी मार्क्स होते हैं ड्रेसिंग पे। दूसरा, ड्रेसिंग में मैं बता दूं कि ब्लेजर पहन सकते हो आप, टाई लगाना बिल्कुल अच्छा लगेगा, और शूज, बेल्ट का कलर एक होना चाहिए। दूसरा, आपको एंटर कैसे करना है, ग्रीट कैसे करना है पैनल मेंबर को, इसका बहुत अच्छे से आपको ध्यान रखना, और एंटर के साथ साथ एग्जिट कैसे करना है रूम से, ये बातों का बहुत अच्छे से ध्यान रखना। मैंने अपने इंटरव्यू कोर्स में सब कुछ बताया है बहुत डिटेल में, बहुत अच्छा कोर्स है, आप सभी के बहुत यूजफुल रहेगा आप सभी के लिए। तो आप सब उसको परचेज करके अपने इंटरव्यू प्रिपरेशन में फुल फ्लेश प्रिपरेशन कर सकते हो, और फिर उसके बाद आपको इधर उधर कुछ भी पूछने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं बताऊंगा आपको, बैंकिंग अवेयरनेस आपको करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बैंकिंग अवेयरनेस में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, वो आपको बिल्कुल अच्छे से करने हैं, जो मैंने अपने कोर्स में बताया भी है, तो वो आपको कर लेने हैं। वो सारे टॉपिक्स मैंने 500 से 1000 इंटरव्यूज को एनालाइज करके ही वो वीडियो कोर्स बनाया है, जिसमें मैंने बताया है जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हर बार आपसे पूछे जाते थे वो मैंने उसमें बताया, वो आपको करना है। दूसरा जो मेरा पर्सपेक्टिव है, देखो एक फ्लो होता है इंटरव्यू का, वो आपको समझना है कि देखो आपके पर्सनल प्रोफाइल से ही क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो मॉक इंटरव्यू जब मैं लेता हूं तो मैं पर्सनली कैंडिडेट से उसके बायोडेटा फॉर्म फिल कराता हूं, उसके बाद मैं उसका मॉक इंटरव्यू उसके प्रोफाइल के बेसिस पे क्वेश्चन बना के करता हूं, क्योंकि सबके लिए इंटरव्यू सेम नहीं होता, ये बात आप समझ लो। सबके लिए इंटरव्यू का मीनिंग डिफरेंट होगा, ठीक है। आपका इंटरव्यू कैसा चलेगा वो दूसरे बंदे से डिफरेंट होगा।
ये बात याद रखना, आपके पर्सनल प्रोफाइल पे चलेगा। तो मैं जब भी मॉक इंटरव्यूज लेता हूँ, मैं उसके प्रोफाइल को, बायोडेटा को पहले फिल कराता हूँ, जस्ट लाइक रियल इंटरव्यू, उसके बाद उसके प्रोफाइल के बेसिस पे क्वेश्चन होता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल कोई वर्किंग है, अगर कोई बैंक में काम कर रहा है तो उसके लिए क्वेश्चन दूसरा होगा, कोई एक फ्रेशर कैंडिडेट है उसके लिए क्वेश्चन दूसरा होगा, जो अगर प्रोफेशनल है, जो पहले से काम कर रहा, अगर बैंक में काम कर रहा तो उसके लिए क्वेश्चन दूसरा होगा, बैंकिंग टर्म्स उससे ज़्यादा पूछे जाएंगे एक फ्रेशर के कंपैरिजन में, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। दूसरा, ड्रेसिंग, और देखो कॉन्फिडेंस तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू में, देखो लेकिन कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आप अच्छे से प्रिपेयर कर लोगे। बेसिकली कॉन्फिडेंस अपने आप जनरेट नहीं होता, जब आपके पास नॉलेज होता है और अंदर से स्पीकिंग स्किल्स आपके अच्छे होते हैं, उसके बाद ही आपका कॉन्फिडेंस जनरेट होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि अगर आपके पास नॉलेज नहीं है तो आप कॉन्फिडेंस नहीं ला सकते, ये भी एक ट्रुथ है। तो कॉन्फिडेंस जनरेट करने के लिए आपको बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए और आपको उन बातों का भी ध्यान रखना है जिससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्टअप हो जाए, और कहाँ का इंटरव्यू में जो लो पॉइंट्स आएंगे उसको कैसे टैकल करना है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और सजेशन मेरा ये रहेगा कि आप प्लीज़ करंट अफेयर्स को करते रहिए अभी से। जो जो इंपॉर्टेंट रेकरिंग करंट अफेयर्स है, हर बार आ रहे हैं आपके न्यूज़पेपर में, वो आपसे पूछा जाएगा। न्यूज़पेपर को पढ़ना बंद मत करना, जिस दिन तक तुम्हारा इंटरव्यू है उस दिन तक पढ़ना है न्यूज़पेपर को, बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखो मेरा एक फाइनल सजेशन ये रहेगा कि please try to respect your panel members, मतलब कभी भी उनसे आर्ग्यूमेंट मत कर लेना गलती से भी, it can ruin your interview perhaps. और बहुत रिस्पेक्ट एल्डरली हम्बल वे में आपको उनके क्वेश्चंस का आंसर देना है, ठीक है। तो देखो बेसिकली ये वीडियो बनाने का पर्पस मेरा यही था कि थोड़ा बहुत आपको आइडिया मिल जाए इंटरव्यू से रिलेटेड, और मैंने यही सब टिप्स कुछ कुछ फॉलो किया और मैंने बहुत एनालिसिस किया अपने इंटरव्यू के पहले, उसके बाद मुझे इतने अच्छे मार्क्स मिले थे और मेरा सिलेक्शन हो गया था। परहैप्स तीनों इंटरव्यू में मेरे अच्छे मार्क्स आए थे और सिलेक्शन हुआ था इंटरव्यू की वजह से। तो आप सभी को बोलना चाहता हूँ कि देखो मेरे साथ जुड़ जाओ और इंटरव्यू कोर्स परचेज कर लो, जिसमें आपको बहुत बेनिफिट होगा। बहुत शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस है जिससे आपको बहुत हेल्प होगा। नीचे टेलीग्राम, नीचे कोर्स का लिंक भी दिया है, वहां से आप ज्वाइन हो जाओ। और दूसरा मॉक इंटरव्यूज ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें personally one to one mock interviews मैं कंडक्ट करूंगा आप सभी का। तो आप वहाँ नीचे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, वहाँ ग्रुप को ज्वाइन करके मुझे पर्सनली मैसेज कर देना, आपका मॉक इंटरव्यू स्केड्यूल हो जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ अच्छे से पढ़ो आप सभी, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है ये अभी का जो फेज है आपका इंटरव्यू के पहले और मेंस के रिजल्ट के बाद का। काफ़ी टाइम आपको इस इंटरव्यू में एक गाइडेड वे में देना है ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। तो चलो इस वीडियो को हम लोग यहाँ एंड करेंगे।